लंपी स्किन संदिग्ध रोग का असर पिंजोर के दून और रायतन क्षेत्र के गांव में पड़ा। मृत पशुओं को उठाने और दबाने की उचित व्यवस्था करवाए जिला प्रशासन, कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा। कालका हलके से कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने मंगलवार को बताया कि लंपी स्किन के संदिग्ध रोग के बाद ग्रामीण क्षेत्र में पशुओं की मौत के बाद मृत पशुओं को उठाने की उचित व्यवस्था नहीं होने से बड़ी दिक्कतें आ रही है, जिसको लेकर कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने पंचकूला डीसी महावीर कौशिक से बात कर मृत पशुओं को उठाने या दबाने की सरकारी व्यवस्था करने की बात कही। विधायक ने लंपी स्किन वायरस की रोकथाम के लिए सरकारी इलाज गांव में देने की बात कही और कहा कि पशुओं को वैक्सीन लगवाई जाए, जिससे काफ़ी कमी आ रही है। विधायक प्रदीप चौधरी ने बताया कि चपहर गांव के लोगों ने सात पशुओं की लंबी वायरस से मौत होने के बाद अपने खर्च पर ज़मीन में दफनाया। ऐसे में प्रशासन को चाहिए कि वह ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की इस मामले में मदद करे, मृत पशुओं को ज़मीन में दफनाने के लिए सरकारी व्यवस्था बनाए। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि सिर्फ एश्योरेंस वाले पशुओं को ही नहीं, आम पशुओं को भी वैक्सीन लगाई जाए और जिन पशुपालकों के पशु इस बीमारी से मरे हैं उनको मुआवजा दिया जाए ताकि पशुपालकों को कुछ राहत मिल सके। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने किसानों की फसलों में हो रहे नुकसान को लेकर भी प्रशासन से जल्द से जल्द विशेष गिरदावरी करके किसानों को मुआवजा देने की मांग की। उन्होंने कहा कि किसान का धान की फसल पर बहुत ज़्यादा खर्च आ चुका है और ऐसे में लगातार कर्ज भी बढ़ रहा है। इसके अलावा मक्की और चारा भी नहीं हो पाया है। यहाँ भी सरकार राहत देने का काम करे।